पलवल राहगीरी कार्यक्रम के माध्यम से मनाया गया एन्टी करप्शन डे। पलवल प्रशासन व पुलिस ने रविवार को हुडडा सेक्टर दो मोड़ ओल्ड जीटी रोड पर राहगीरी कार्यक्रम का आयोजन किया। कार्यक्रम का थीम एन्टी करप्शन डे रहा। यह दिवस 9 दिसंबर को मनाया जाता है। प्रशासन के द्वारा आम जनता से भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करने के लिए सहयोग देने के बारे में अपील की गई। इस कार्यक्रम में आम जनता, बच्चों व पुलिस विभाग ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। इस कार्यक्रम का आयोजन पुलिस विभाग व सिविल विभाग के कर्मचारी ने सहयोग से किया। इस कार्यक्रम में शहर की कई सामाजिक संस्थाओं ने भी भाग लिया। उप पुलिस अधीक्षक मुख्यालय श्री सुनील कादयान ने बतलाया कि यह कार्यक्रम राज्य सरकार के द्वारा की गई एक अनूठी पहल है, जिसका उद्देश्य प्रशासन व जनता को नजदीक लाना है। इस बार के कार्यक्रम का थीम एन्टी करप्शन डे रखा गया। आम जनता से भ्रष्टाचार को जड़ से समाप्त करने के लिए आपसी सहयोग की अपील की गई। राहगीरी कार्यक्रम के मुख्य आकर्षण योगासन, सांस्कृतिक कार्यक्रम, रस्सा कसी रहे। इस कार्यक्रम में पुलिस विभाग के अलावा श्री अशोक कुमार शिक्षा अधिकारी, जिला के खेल अधिकारी, रेड क्रॉस के अधिकारी व कर्मचारी मौजूद थे। कर्मचारी के दौरान प्रशासन के द्वारा आम जन से अपील की गई कि वो भी इस कार्यक्रम का हिस्सा बने और अपनी प्रस्तुति दें। कार्यक्रम में रोड सेफ्टी ओमनी फाउंडेशन की टीम व ट्रैफिक ताऊ ने भी बढ़ चढ़कर भाग लिया। लोगों से यातायात नियमों का पालन करने की अपील की गई। जिला रेड क्रॉस सोसाइटी के द्वारा लोगों को फर्स्ट एड की जानकारी दी गई व डेमो भी प्रस्तुत किया गया। एम वी एन यूनिवर्सिटी के श्री अश्विनी के द्वारा ड्रग डिस्पोजल के बारे में जानकारी दी गई, जिससे लोगों को घर में रखी पुरानी दवाओं जिनकी वैधता खत्म हो चुकी है, उनको डिस्पोज करने की प्रक्रिया बताई गई।